आपके फ़ोन के अंदर airtel की सिम कार्ड पड़ी हुई है और आप जैसे ही डाटा को यहाँ से ऑन करते हैं और उसके बाद इस तरीके का पॉपअप आ जाता है sign in to network, ये देख सकते हैं। मैं डाटा को यहाँ बंद करता हूँ और मैं ऑन करता हूँ तो आप देख सकते हैं इस तरीके से एक पॉपअप आ जाता है। अब ये पॉपअप जब आता है तो आपका नेट भी नहीं चलता होगा, ना कॉल लगती होगी। तो आपको ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है, इसका सॉल्यूशन क्या है और रीज़न क्या है, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है। आपको वीडियो को एक लाइक और चैनल को SUBSCRIBE कर देना है। तो चलिए आज की इस वाली वीडियो को आप शुरू करते हैं। देखो सबसे पहले रीज़न जान लेते हैं। अगर ये रीज़न है तो भी ये आ सकता है, ठीक है। यहाँ पे अगर आपका रिचार्ज ख़त्म हो गया है तब आपको ये पॉपअप शो होगा, ठीक है। जैसे कि आपको मैं दिखा देता हूँ, मेरे यहाँ पे क्या है, मेरी airtel की सिम में क्या है, रिचार्ज ख़त्म हो गया है, इसलिए पॉपअप आ रहा है। जबकि यहाँ पे network का जो लोगो है 4G या 5G आपके फ़ोन में आ रहा होगा, ठीक है। अब ये मैंने आपको रीजन नंबर एक बता दिया है। अगर आपके फ़ोन में जो airtel की सिम पड़ी हुई है उसमें रिचार्ज भी है, फिर भी आपको ये पॉपअप शो हो रहा है तो आपको 198 पे कॉल करनी है airtel कस्टमर केयर से, या jio की सिम है तो jio के कस्टमर केयर से, ठीक है। और यहाँ पे फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो आपको अपनी सेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेटिंग पे क्लिक करेंगे, कनेक्शंस पे क्लिक करना है या मोबाइल network आपका जो भी है यहाँ पे हो सकता है, तो यहाँ पे आपको सिम मैनेजर पे क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको ये देखना है कि आपका जो डाटा है किस सिम से ऑन है, ठीक है। ये देख सकते हैं मोबाइल डाटा, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपनी सिम को सिलेक्ट कर लीजिए, दो सिम चलाते हैं तो, ठीक है। और यहाँ पे सिम देख लेनी बंद तो नहीं है आपकी, ठीक है। उसके बाद मोबाइल network पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपके फ़ोन के अंदर ही सेटिंग होती है, डाटा रोमिंग की ऑन कर लेनी होगी। और network मोड आपका यहाँ पे इस तरीके से 5G फ़ोन है तो 5G को सिलेक्ट करना है, अगर 4G फ़ोन है तो 4G को यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए, LTE, ठीक है। एक्सेस पॉइंट नेम पे क्लिक करके और सीधा आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके रीसेट टू डिफ़ॉल्ट इस तरीके से कर देना है, ठीक है, APN सेटिंग को, ठीक है। नंबर एक, नंबर दो सिम को, दोनों को, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको देखो क्या करना है, यहाँ पे जी देखो करने का network ऑपरेटर ये आपका ऑन होना चाहिए। और उसके बाद आप अपने मोबाइल का जो पावर वाला बटन है उसे आप दबाएंगे और फ़ोन को यहाँ से एक बार स्विच ऑफ करके ऑन करेंगे, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। बेसिकली ये रिचार्ज ना होने के कारण प्रॉब्लम आती है, ठीक है। ये रिचार्ज तो यहाँ पे ये, ये लोगो जो दे रहा है इसी पे आप क्लिक करके करेंगे तो यहाँ पे ये क्या होता है, यहाँ पे जो airtel का जो सिस्टम है एंड jio का भी आपका सिम सिस्टम है, उसमें network कनेक्ट हो जाता है। तो यहाँ से आप रिचार्ज कर सकते हैं, जैसे airtel thanks ऐप से यहाँ सीधा खुल जाएगा, ये कर सकते हैं, और माई jio ऐप से उससे कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए ये इनका अलग network बन जाता है यहाँ पे। तो वीडियो आपको ये कैसी लगी हमें कमेंट में एक बार ज़रूर बताएं। जय हिंद।